नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब आइए हम कुछ प्रश्नों का हल करें जो कि सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक पर ही आधारित हैं। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि पृथ्वी का द्रव्यमान छह गुना दस की घात चौबीस किलोग्राम है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं कि पृथ्वी का द्रव्यमान है छह गुना दस की घात चौबीस किलोग्राम तथा चंद्रमा का द्रव्यमान, तो आइए चंद्रमा का द्रव्यमान लिख लें। तो चंद्रमा का द्रव्यमान है सात दशमलव चार गुना दस की घात बाईस किलोग्राम। यदि पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी, तो यहाँ पे हमें बताया गया कि इनके बीच की दूरी है तीन दशमलव आठ चार गुना दस की घात पांच किलोमीटर। तो पृथ्वी द्वारा चंद्रमा पर लगाए जाने वाले बल का परिकलन कीजिए। तो हमें ये निकालना है कि पृथ्वी और चंद्रमा के बीच का गुरुत्वाकर्षण बल कितना है, उसका मान कितना होगा। साथ ही हमें यहाँ दिया गया है कि सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का मान है छह दशमलव सात गुना दस की घात माइनस ग्यारह newton metre square kilogram minus two. अब देखिए यहाँ पर हम, तो अब आइए हम गुरुत्वाकर्षण का जो सार्वत्रिक नियम है उसके अनुसार सूत्र लिख लें। तो F बराबर हो जाएगा G गुना जो दोनों आपको द्रव्यमान दिए हैं, यानी कि पृथ्वी का द्रव्यमान और चंद्रमा का द्रव्यमान, और भाग हम दे देंगे इनके बीच की दूरी के वर्ग से। तो जब आप इसे हल करेंगे तो देखिए आपके पास जो यहाँ पे संख्याएँ दी गई हैं, मान दिए गए हैं, पहले हम उसको प्रतिस्थापित कर लेते हैं। साथ में आ गया छह गुना दस की घात चौबीस और एफ़ एम यानी कि चंद्रमा का द्रव्यमान सात दशमलव चार गुना दस की घात बाईस, और इसको हमें किससे भाग देना है, इनके बीच की दूरी के वर्ग से, जो कि है तीन दशमलव आठ चार गुना दस की घात आठ। दस की घात आठ कैसे हो गया ये? क्योंकि हमें प्रश्न में किलोमीटर दिया गया था, मगर हमें सारे के सारे जो मान है वो एक ही मात्रक में लेने हैं, यानी कि एक ही सिस्टम में लेने हैं। तो अगर ये किलोग्राम है और ये मीटर है तो इसे भी मीटर ही होना चाहिए। तो ऐसा करते हैं कि जो संख्याएँ हैं यहाँ पे उनको हम एक साथ हल कर लेंगे और हमारे पास जो 10 की घातें हैं उनको हम एक साथ हल कर लेंगे तो आ जाएगी माइनस ग्यारह प्लस चौबीस प्लस बाईस माइनस सोलह, और ये आ जाएगा दस की घात चौबीस और बाईस हुआ छियालीस, छियालीस में से सोलह गया बचा तीस, तीस में से ग्यारह गया बचा उन्नीस। और साथ ही जब आप इसे हल करेंगे तो आपके पास आ जाएगा बीस दशमलव दो, जो कि हमारे पास होगा दो दशमलव शून्य दो और गुना दस की घात बीस न्यूटन के बराबर। तो यानी ये बल जो है वो लग रहा है पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में।